आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप की। आपको पता ही है कि डोनाल्ड ट्रंप के घर में रेड पड़ी है। मस्त इंसान है भाई, मस्त इंसान है। बता देता हूं कि जनवरी 2022 में, 2022 में टाइमलाइन बता रहा हूं मैं, नेशनल आर्काइव्स ने 15 बॉक्सेस रिट्रीव किए जो कि व्हाइट हाउस के रिकॉर्ड्स थे, मार आ लागो जो कि इन्हीं का घर है, डोनाल्ड ट्रंप का घर है, वहां से। और यहां पे यही बताना था कि जो डॉक्यूमेंट्स मिले हैं ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से वो फटे हुए, फाड़ दिए उन्होंने। फरवरी में ये रिपोर्ट आई कि जो फाइल मिली है वो खतरनाक हो सकती है, है ना। और उसके बाद फिर यहां पे ये बोला कि आप इन्वेस्टिगेट करिए, जो डिपार्टमेंट था, डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस। अप्रैल में अमेरिका की जो मीडिया रिपोर्ट थी उन्होंने यही बोला कि FBI ने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है कि भाई आखिरकार क्या डोनाल्ड ट्रंप के घर में था। फिर उसके बाद 3 जून को सीनियर डीओजी ऑफिशियल और 3 FBI एजेंट जो है वो मारा लागो गए, ताकि जो इनके घर पे बहुत बड़ा बेसमेंट बना हुआ है, तो जो बेसमेंट है वहां पे क्या है। और डोनाल्ड ट्रंप आते हैं और खाली हेलो कहते हैं, अंदर घुसने नहीं देते हैं। 8 जून को फेडरल इन्वेस्टिगेटर जो है वो ट्रंप को लिखते हैं कि सुनिए, कुछ भी करके आपके घर में हम घुसेंगे, चाहे जो भी हो जाए। 22 जून को ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन जो है वो समन रिसीव करती है, मतलब इनको समन मिलता है कि हमको सीसीटीवी फुटेज दिखाई जाए। और 8 अगस्त को एजेंट्स, यानी कि अभी 3 दिन पहले, बहुत सारे एजेंट्स, डजन्स ऑफ एजेंट्स जो है वो मारा लागो पहुंचते हैं और तकरीबन ऐसे 20 बॉक्सेस मिलते हैं जिसमें टॉप सीक्रेट फाइल्स है। तो ऐसा क्या था डोनाल्ड ट्रंप के घर में, हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले दोस्तों हमारा शानदार UPSC का कोर्स आप जरूर अवेल करें। देखिए हमारी सुपर सेल चल रही है, आजादी की सेल, 15 अगस्त तक ये सेल चलेगी। उसके बाद हम जितने भी डिस्काउंट चल रहे हैं ना सारे कोर्सेज पे वो खत्म कर देंगे। तो अभी answer writing session, essay writing session, ये सारे के सारे हो रहे हैं, तुरंत कोर्सेज को अवेल करें। तो क्या क्या मिला है भाई, देखो यहां पे जो फाइलें मिली है, यानी कि टोटल FBI ने 11 क्लासिफाइड फाइल्स जो है वो निकाली है, ठीक है। और यहां पे जो कैशे मिला है, जो कैशे मिला है उसमें T S slash S C I marked है, यानी कि इसका मतलब समझ रहे हो, ये टॉप सीक्रेट मटेरियल है जिसकी, जिसका मतलब है कि ये अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी के लिए बहुत बड़ा खतरा है। Exceptionally grave damage to US national security, ये लिखा है। ट्रंप कहते हैं कि भाई मैंने कुछ भी गलत नहीं किया, आइटम्स जो है दे वर एक्चुअली डीक्लासिफाइड।
लेकिन पहली बार एक राष्ट्रपति, जो एक्स राष्ट्रपति है, मतलब जो डोनाल्ड ट्रंप है थे, पहली बार ऐसा हुआ है कि क्रिमिनल प्रोब लॉन्च की गई है। मतलब समझिए कि इनको एक क्रिमिनल की तरह ट्रीट किया जा रहा है और एक राष्ट्रपति, स्पेशली अमेरिका के राष्ट्रपति के घर से ये सब मिलना खतरनाक है। आइटम जो जितने भी मिले हैं फ्राइडे को पब्लिक कर दिए गए, कल पब्लिक कर दिए गए मतलब। और उसके बाद जज ने ये सात पेज का डॉक्यूमेंट जो है ये खोला, जिसमें वारंट था कि जो डोनाल्ड ट्रंप की प्रॉपर्टी है बीच रेसिडेंस मारा लागो, उस पर आप जाके रेड कर सकते हो। और यही बोला कि 20 बॉक्सेस ऑफ आइटम्स मिले हैं जिसमें बहुत सारी फोटोज हैं, एक हैंड रिटन नोट है और सबसे बड़ी बात है कुछ खतरनाक प्लान्स है। अब प्लान्स क्या, कुछ इंफॉर्मेशन है प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस की, फ्रांस के राष्ट्रपति की कुछ इंफॉर्मेशन है, ये चीज है। और एक क्लेमेंसी लेटर है रॉजर स्टोन का। साथ ही साथ जो चार set of top secret files है उसमें तीन सेट ऑफ सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स हैं और तीन सेट ऑफ कॉन्फिडेंशियल मटेरियल है। तो FBI एजेंट ये देख रहे हैं कि क्या एस्पियोनाज एक्ट का वायलेशन हुआ, यानी कि देखिए आपको वाटरगेट स्कैंडल याद है जिसकी वजह से रिचर्ड निक्सन की कुर्सी चली गई थी। भाई क्या हुआ था कि उन्होंने जो ऑपोजिशन था जासूसी करवा दी थी, बग कर दिया था, है ना। वहां पे जो भी वो बात करते थे वो सब रिचर्ड निक्सन को पता होता था, उनके प्लान्स पता होते थे। और ऐसा बोला जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने भी शायद यही किया है। तो क्या एस्पियोनाज एक्ट लगेगा इनके ऊपर, जासूसी का एक्ट? भाई नेशनल सिक्योरिटी इंफॉर्मेशन है, एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो अमेरिका की सिक्योरिटी के लिए खतरनाक है, तो आप इसको रख कैसे सकते हो? ये डेंजरस है। इसका मतलब आप बहुत बड़ी खतरनाक प्लानिंग कर रहे हो भाई, FBI के होश उड़ गए हैं, ये सब क्या मिल गया? और उसके बाद आपने ये क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन को रिमूव भी कर दिया, बेसमेंट में रखे हुए हैं एक सरकारी प्रॉपर्टी को, जिसकी वजह से आपके ऊपर पेनाल्टीज लगेगी और आपको सजा हो सकती है। पांच साल तक की सजा है। और वारंट में समझिए कि 45 ऑफिस को सर्च किया गया, 45 ऑफिस को, स्टोरेज रूम्स को सर्च किया गया। जस्टिस डिपार्टमेंट ने यह बोला है कि अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है और अभी हमको हो सकता है और भी चीजें मिले, और अगर हम जरूरत पड़ी तो और जगह पे भी हम रेड मारेंगे। साथ ही साथ किसी भी चीज को क्लासिफाई डीक्लासिफाई करना ये प्रेसिडेंट के हाथ में होता है, ये राष्ट्रपति की पावर होती है। हालांकि ये सब तो अभी कोर्ट में चलेगा, अभी कोर्ट में केस चलेगा, ठीक है, आ, कि अभी मतलब कोर्ट में लंबा केस, लंबा क्या मतलब जज अब देखेंगे, जो डोनाल्ड ट्रंप भी अपना केस बनाएंगे, भैया पैसे की कमी थोड़ी ना इनके पास, पूरा पैसा लगा देंगे। और यहाँ पे यही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने तो बोला ही है कि मैं चुप नहीं बैठूंगा, मेरी इंटीग्रिटी को अटैक किया गया है, ऐसे नहीं होने वाला। तो ये सारी चीज़ें तो अब चलने वाली हैं। अब भैया FBI ने डोनाल्ड ट्रंप को टारगेट किया तो डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर मतलब FBI पे अटैक हो गया है। समझिए कि एक एकदम हथियारबंद आदमी FBI ऑफिस घुसने की कोशिश किया सिंसिनाटी ओहायो में, हालांकि इसको गोली मार दी गई। लेकिन ये हो रहा है कि मतलब डोनाल्ड ट्रंप के जो सपोर्टर्स हैं वो भाई गुस्से में है कि ऐसे कैसे कर सकते हो, it's not done, ये चीज है। हालांकि अभी पूरी तरीके से पब्लिक नहीं किए गए डॉक्यूमेंट्स, ये भी आपको बता दूं कि मतलब अभी प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है ये लगाए, लेकिन ये है कि मतलब कुछ तो ऐसे प्लान्स हैं डोनाल्ड ट्रंप के जिसकी वजह से एक तो FBI के होश उड़े हुए हैं और कुछ तो गड़बड़ की यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप ने। आगे जो भी होगा दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.